Good morning my dear students. जो लेसन टू है Class 7 science का, वो है Nutrition in Animals. फर्स्ट लेसन था न्यूट्रिशन इन प्लांट्स, तो दूसरा हमारा लेसन क्या है, Nutrition in Animals. तो बच्चों देखते हैं जो जीव होते हैं उनमें पोषण कैसे होता है। तो फर्स्ट इसके Question और Answer अभी हम देखेंगे और Question Answer इस तरह से हम आपको बताएंगे। ठीक है बच्चों, फर्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। तो ध्यान दीजिए फिल इन द ब्लैंक्स का। फिल इन द ब्लैंक्स उम्मीद करते हैं अगर आपने लेसन ठीक से पढ़ा होगा तो बना लेंगे, फिर भी नहीं हो तो हम आपको बताएंगे। फर्स्ट Question है the main steps of nutrition in humans are dot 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 and dot. Five चीज़ें भरना है टोटल। तो कौन कौन से होते हैं? तो पहला हो जाएगा the main steps of nutrition in humans are ingestion. First में क्या हो जाएगा? इनगेशन। दूसरे में हो जाएगा डाइजेशन। उसके बाद ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्प्शन एंड चौथे में हो जाएगा एसिमिलेशंस, एसिमिलेशंस एंड लास्ट में हो जाएगा इजेक्शन। इजेक्शन मतलब लास्ट में जो हम मलमूत्र त्याग करते हैं वो हो गया बच्चों। ठीक है, Answer आपको लास्ट में एक बार पूरा दिखा भी दूंगा, आप ध्यान दे के देखिए। नेक्स्ट है the largest gland in the human body is. The largest शरीर का सबसे बड़ा अंग, इसको यकृत बोलते हैं, लीवर बोलते हैं, L I V E R liver. ठीक है बच्चों। सी है the stomach releases hydrochloric acid and खाली space juices which act on food. ठीक है, ये हो जाएगा डाइजेस्टिव। क्या हो जाएगा? डाइजेस्टिव। डी है the inner wall in the small intestine has many finger like outgrowths called. इसको बोलते हैं villi, V I double L I. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट एंड लास्ट Question है अमीबा के ऊपर है। नेक्स्ट एंड लास्ट Question है amoeba. Amoeba digest its food in food vacuole. Food V A C U O L E. ठीक है बच्चों, ये था हमारा फिल इन द ब्लैंक्स। अभी आप देख लो, ये है इसका Answer. फर्स्ट का जो है आप मिल लो ingestion, digestion, absorption, assimilation and ejection. And next जा देखते हैं बच्चों, वो है ट्रू एंड फॉल्स, ठीक है बच्चों, क्या है? ट्रू एंड फॉल्स। तो फर्स्टली जो हमारा Question है, digestion of starch starts in stomach, stomach से शुरू होता है? नहीं शुरू होता, ये है फॉल्स, ठीक है। नेक्स्ट है the tongue helps in mixing food with saliva, saliva बिल्कुल सही है, ट्रू है, ट्रू है बच्चों। सी है the gall bladder temporary stores bile, the gall bladder temporary stores bile, सही है गलत है? ये भी सही है, टी लिख देंगे। नेक्स्ट है the ruminants brings back a salt grass their mouth and chew it for some time. होता क्या है बच्चों, जो एनिमल्स होते हैं वो मुंह से कुछ देर सम, अपना स्टोरेज कर लेते हैं, फिर बाद में उसको चबाते हैं। बिल्कुल सही बात है, जैसे गाय भैंस को आपने देखा होगा, ठीक है बच्चों। आगे के सवाल की तरफ चलते हैं। Mark the correct answer which is the following. चलिए देखते हैं, ये देखो टिक लगाना है, ठीक है। क्या करना है बच्चों? टिक लगाना है। तो आप ध्यान से देखिए, fat is completely digestive in the small intestine, छोटी आंत, जो हमारा ये छोटी आंत है उसमें मतलब जो फैट है उसमें डाइजेस्ट होता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट Question है water from the undigested food is absorbed mainly in the, ये देखो लार्ज इंसेस्ट, लार्ज इंटेस्टिन, ये था इसका हमारा स्मॉल इंटेस्टिन, सेकंड का है लार्ज इंटेस्टिन जो चौथे नंबर पर, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, आगे के सवाल क्या आता है, हाँ मैच करना है बच्चों, क्या करना है? Match the item of column with this given column two, column A से कॉलम टू को मिलाना है, ठीक है बच्चों। पहला है फूड कंपोनेंट्स, फूड कंपोनेंट्स, ठीक है, इसका क्या होगा? डाइजेशन, फर्स्ट का फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है बच्चों। कार्बोहाइड्रेट्स शुगर हो जाएगा, प्रोटीन्स, प्रोटीन्स का हो जाएगा amino acid and fat fatty acid and glycerol. समझ में आ गया बच्चों? फूड कंपोनेंट्स का प्रोडक्ट ऑफ डाइजेशन, कार्बोहाइड्रेट्स का शुगर हो गया, फैट्स का fatty acid and glycerol, protein का एमिनो एसिड, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, ये देखो ये Answer है।
आगे है question, what are villi? What are villi, what is their location and function. Villi क्या है, इसका लोकेशन और फंक्शन क्या है। तो चलो बच्चों इसका Answer अभी आपको हम बताते हैं, अब ध्यान दीजिए। Villi are tiny finger like projection और originating from the walls of the small intestine. They increase in surface area for absorption in the digested food. The blood vessels present inside the villi can absorb the nutrition from the digestive food. Digestive villi का काम क्या है? जो डाइजेस्टिव फूड है उसमें से ऑब्जर्व करना है। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा विली। ये देखो उसको स्ट्रक्चर बनाया गया ये विली का। ठीक है बच्चों, Question is that where is the bile produced, which component of the food does it help to digest. Bile कहाँ मतलब प्रोडक्शन होता है और कौन से कंपोनेंट फूड के इसको डाइजेस्ट करने में मदद करते हैं। Liver secretes the bile juice which is stored in the gall bladder. Bile plays an important role in the digestion of fats. Okay, this is our answer. And next question is name of the type of carbohydrate that can be digested by ruminants but not by humans. Give the reason also. कहना यह है कि कौन से जो डाइजेस्ट जिसको रूमिनेंट्स कर सकते हैं बट मानव नहीं कर सकते, तो रीजन क्या है। ठीक है बच्चों, answer is that cellulose is the type of carbohydrate that can be digested by ruminants and not by humans. Ruminants have a large sac-like structure between a small and large intestine where the food containing cellulose is digested by the action of certain bacteria. On the other hand, humans cannot digest cellulose as the cellulose digestive enzymes are absent in them. This is answer of our question. And next question is that, ध्यान दीजिए, why do we get instant energy from glucose. जो बच्चों होता है क्या ग्लूकोज होता है, जैसे आपने रनिंग करने के बाद या जो रनर होते हैं या क्रिकेटर प्लेयर जो भी है, जो जिनको जल्दी एनर्जी की ज़रूरत होता है, वो ग्लूकोज क्यों लेते हैं, यही है सवाल। तो in the easy language glucose is simply sugar carbohydrate when consumed have to be digested into glucose.
This is very easy process of digestion. As glucose can be easily absorbed in blood, it provides energy to the body. Hence, when glucose is directly taken, it does not have to be digested and thus acts as an instant source of energy. Glucose क्या होता है बच्चों की जल्दी ही डाइजेस्ट हो जाता है। अब जो चीज़ें जल्दी डाइजेस्ट होगा तो जल्दी ऊर्जा भी देगा। समझ गए बच्चों? अब जो हमारा नेक्स्ट Question है बच्चों वो है which part of the digestive canal is involved in. ध्यान दीजिए next question, which part of digestive canal is involved in absorbs sorry absorption of food. Food का एब्जॉर्प्शन कहाँ होता है? ये होता है स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट Question है चेविंग ऑफ फूड हम कहाँ चबाते हैं? बक्कल कैविटी, इसका हो जाएगा buccal, B U double C A L cavity. ठीक है बच्चों, नेक्स्ट Question है killing of bacteria. Killing of bacteria कहाँ होता है? स्टोमक। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट है कंप्लीट डाइजेशन ऑफ फूड, एक बार फिर से इसका भी हो जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है बच्चों, छोटी आंत में होता है। और नेक्स्ट Question है फॉर्मेशन ऑफ फेसेस, इसका हो जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन। ठीक है बच्चों, ये था। नेक्स्ट Question देखते हैं, Question नंबर टेन है बच्चों, write one similarity and one difference between the nutrition in amoeba and human. एक सिमिलरिटी अमीबा एंड ह्यूमन के बीच and one difference amoeba and humans के बीच, जो हमारे साथ क्या उनका सिमिलरिटी है एंड उनका क्या डिफरेंस है। ठीक है बच्चों, now my answer is similarity between nutrition in amoeba and human beings. First of all I want to say you Both, this is similarity, both amoeba and humans required energy from the growth and maintenance of their body. First of all, I want to save my students, amoeba and humans both have required to growth energy for their maintain body. The energy is derived from the food that they eat. Energy लेने के लिए क्या है, हमें खाने की ज़रूरत पड़ेगी। The food that they consume is always in complex form and therefore broken down into similar forms by the process of digestion. Hence both these organism and heterotrophs. Okay बच्चों, this is similarity between amoeba and human beings. अब नेक्स्ट देखते हैं डिफरेंस। ओके बच्चों, difference, digestion of humans, digestion of amoeba. Humans have a mouth and a complex digestive system. Human का क्या है, माउथ है और एक कॉम्प्लेक्स मतलब क्रिटिकल जटिल डाइजेस्टिव सिस्टम है। Mouth and digestive system are absent in amoeba. Amoeba क्या है, वन सेल एनिमल्स है, मतलब वन कोश, एक ही कोशिका होता है, वन सेल ओनली अमीबा है। ओके बच्चों, next difference, digestive juices are secreted in the buccal cavity, stomach and small intestine. ठीक है बच्चों, and digestive juices are secretes in the food vacuole. This is in human things and this is in amoeba. Okay बच्चों, next see difference between both. This is about human thing, digestion of carbohydrates, proteins and fat start in separate regions. All the food components are digested in the food vacuole, and this about amoeba. Okay बच्चों, अब देखिए नेक्स्ट है जो match the item of column 1 with suitable item in column 2। Okay बच्चों, चलिए देखते हैं कॉलम 1 कॉलम 2, ठीक है, कौन किसके साथ जाएगा। तो now I would want to save again, column A को कॉलम 1 को कॉलम 2 से मिलाना है, एंड फर्स्ट आप कॉलम ए हो गया, कॉलम 2 हो गया। ठीक है बच्चों, कितने हैं पहले ये देखते हैं, थोड़ा सा और ऊपर ले लेते हैं कॉलम ए, ए और चलो ठीक है इतना पे रखते हैं। ठीक है बच्चों, तो फर्स्टली है हमारा सैलिवरी ग्लैंड। ओके बच्चों, इसका कौन सा होगा, सलिवरी ग्लैंड का होगा बच्चों सलीवा सेक्रेशन। क्या होगा? सलीवा सेक्रेशन। ये है स्टोमेक। स्टोमेक किसके साथ जाएगा बाबू? ये जाएगा एसिड रिलीज। स्टोमेक का काम क्या है? एसिड को रिलीज करता है। Next is liver. Liver, liver यकृत को बोलते हैं and this is the biggest part of human body. Liver जाएगा बिल जूस सेक्रेशन। लीवर का काम क्या है? नेक्स्ट है बच्चों rectum. Rectum storage of undigestable food, जो हमारा अनडाइजेस्टेड फूड होता है उसको स्टोरेज करता है रेक्टम। एंड नेक्स्ट है ई। ई का क्या है? स्मॉल इंटेस्टिन, छोटी जो हमारा छोटा आंत होता है। Digestion of digestion is completed, सारा जो डाइजेशन का काम कंप्लीट होता है स्मॉल इंस्टेंट इंटेस्टिन में होता है। ठीक है बच्चों। एंड नेक्स्ट जो है हमारा large intestine, large intestine absorption of water, जो हमारा बड़ी आंत है उसमें उसका काम है पानी को एब्जॉर्ब करना। ओके बच्चों, नेक्स्ट Question इज, देखते हैं नेक्स्ट Question बच्चों, label the following figure of digestive system. ये देखो आपको एक बार ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का आपको एक बार बता देते हैं। यहाँ से देखो this is our mouth and यहाँ से हम कुछ खाते हैं बच्चों, उसके बाद होते होते पहले बड़ी आंत में आती है, बड़ी आंत के बाद छोटी आंत में आती है, लास्ट में पूरा प्रोसेस होने के बाद ये मलमूत्र से जो हम त्याग कर देते हैं। ओके बच्चों, इसको डिटेल में आपको Answer देखिए यहाँ समझाया गया है। अभी आपको यह है गाल ब्लाडर। गाल ब्लाडर से जैसे मान लो हम कोई भी चीज़ खाते हैं बच्चों, वो कहाँ आता है? पेट में आता है। पेट के बाद पैनक्रीज होता है, पैनक्रीज में आता है। उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन, जो बड़ी आंत है हमारी, बड़ी आंत के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। ठीक है, लास्ट में रेक्टम होता है, गुहनलिका बोलते हैं जिसको, एंड लास्ट में एनस। ठीक है बच्चों, यहाँ से फिर जो मलमूत्र हम त्याग करते हैं वो लास्ट में निकल जाता है। ओके बच्चों, नेक्स्ट Question है, can we survive only on raw leafy vegetable grass discuss. बोल रहा है क्या हम सर्वाइव कर सकते हैं ओनली पत्ते वेजिटेबल एंड ग्रास खा के, इसके बारे में डिस्कस करना है बच्चों। तो no, humans can not survive only raw leaf vegetable और ग्रास। जो ह्यूमन बॉडी है बच्चों, सिर्फ इसके सहारे नहीं गुजारा हो सकता। It is because the grass is rich in cellulose which is a type of carbohydrate that humans are not able to digest due to the absence of cellulose digesting enzymes. Okay बच्चों, आदमी जो है नहीं गुजारा हो सकता। तो अब हमें आगे कोई Question नहीं मिल रहा, तो इस तरह हम हमारा समाप्त हो गया। और थैंक।